Rahul Gandhi की भारत जोड़ो यात्रा को लेकर के एक संकट खड़ा हो गया है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने एक चिट्ठी लिखी है कि इस यात्रा को फिलहाल स्थगित कर देना चाहिए क्योंकि मामले कोरोना के लगातार बढ़ते चले जा रहे हैं। इस पर प्रतिक्रिया लेंगे। हमारे साथ Congress के विधायक वत्स साहब हैं, Kuldeep Vats जी, इनसे बात करते हैं। वत्स जी, जिस प्रकार से चिट्ठी लिखी जा रही है कि इस यात्रा को स्थगित किया जाए या कम से कम जो भीड़ आ रही है आपकी यात्रा में उसको देखते हुए कोविड प्रोटोकॉल्स का पालन करना चाहिए, आपको क्या लगता है और इस फैसले को, इस चिट्ठी को कैसे देखते हैं आप?
धन्यवाद। एक तो पंजाब केसरी का देखिए, सबसे <clears throat> बड़ी बात तो एक पहली बात तो ये है कि जिस प्रकार से जब आदरणीय Rahul Gandhi जी ने ये यात्रा शुरू की थी तो ये BJP के लोग, ये BJP के नेता ट्विटर के माध्यम से, फेसबुक के माध्यम से कार्टून बना बना के राहुल जी का मजाक उड़ा रहे थे। आज जब कन्याकुमारी से चल के Haryana पहुंचे ये यात्रा और जो लोगों का आशीर्वाद और प्यार राहुल जी के साथ और इस देश की पूरी जनता का प्यार राहुल जी के साथ है, तो इससे ये BJP गवर्नमेंट घबरा चुकी है। और इन्होंने जो ये राहुल जी को कभी पप्पू कहते थे, कभी पता नहीं क्या ना क्या इनके सोशल मीडिया पे राहुल जी के बारे में। आज मैं सल्यूट करता हूं आदरणीय Rahul Gandhi जी को, ये नहीं कि मेरा मेरा Congress के नेता इसलिए, पर मैं एक हिंदुस्तानी होने के नाते, एक देश का युवा होने के नाते मैं सल्यूट करता हूं जिन्होंने देश और प्रदेश के हित के लिए युवाओं के दो करोड़ युवाओं की बात रोजगार की थी, किसानों की आय दुगनी करने की बात थी, जो हमारा महंगाई कम करने की बात थी, सिलेंडर ग्यारह सौ रुपये हो गया, चार सौ रुपये का हमारा सिलेंडर था। तो अनेकों मुद्दे देश के अंदर नफरत की राजनीति चल रही है। तो Rahul Gandhi जी ने जो संकल्प लिया उसके लिए मैं Rahul Gandhi को सल्यूट करता हूं और अपने नेता को मैं पहली बार वर्ल्ड में इतनी लंबी यात्रा आदरणीय Rahul Gandhi जी ने की है। और ये लोग कहते थे Rahul Gandhi जी महल से बाहर नहीं निकलते, विदेशों में रहते हैं। आज इनकी आंखें खुली की खुली रहेगी कि Rahul Gandhi जी ने एक टी शर्ट एक लोअर में,
वो भी हाफ, इतनी सर्दी में,
हाफ और इतनी सर्दी में जो एक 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 जो एक योद्धा के तरिया मोदी जी की आंख में आंख मिला के ईडी सीबीआई सब कुछ पीछे लगाने के बाद भी,
तो क्या यही यही कारण है कि चिट्ठी लिखी जा रही है? आप ऐसा, ऐसा मानते हैं या मानते हैं स्वाभाविक रूप
ये सिर्फ और सिर्फ ये सिर्फ ये ये सिर्फ और सिर्फ पॉलिटिकल स्टैंड है, ऐसा कुछ नहीं है।
से? तो जिस प्रकार से चाइना और अमेरिका में देखें बड़े सख्त लॉकडाउन या और पालना करवाई जा रही है, मौतें लगातार हो रही हैं, जिस तरह से देश ने कोरोना की दूसरी लहर को देखा था, कहीं वैसी चौथी लहर ना बन जाए, क्या आशंका भी है?
देखिए, अगर अगर इसमें वास्तव में कोई दिक्कत आती है तो हमारे जो नेता है Rahul Gandhi, वो समय वो राजनीतिक से ऊपर उठ के उससे हम इस यात्रा को बंद कर देंगे। मुझे मुझे पता है कि उनके अंदर कितना करुणा है, कितनी इंसानियत है, कितना प्यार है लोगों के प्रति। तो ये अगर ऐसी कोई बात देश में Haryana में भी नहीं है, अगर ऐसी बात आती है तो हमारे नेता बगैर कहे किसी के लेटर की जरूरत नहीं है। तो ये एक राजनीतिक स्टंट है।
2020 में राहुल ने चेताया भी था, मार्च में ही उन्होंने एक जानकारी दी थी और चेतावनी दी थी सरकार को कि आप लोग अलर्ट हो जाइए, बड़ी वेव आने वाली।
जी, राहुल जी अपनी राजनीतिक के चक्कर में अपने देश को खतरे में नहीं डाल सकता, मुझे उम्मीद है।
चलिए, अब यात्रा पर अगर मैं आऊं तो यात्रा को कैसे देख रहे हैं? Haryana में पहला दिन है और अभी तक सुबह सात बजे ही सूरज भगवान कहते हैं कि स्वागत करते थे, लेकिन आज कोहरे ने स्वागत किया है Haryana में आते ही।
देखिए, जिस प्रकार से मैंने कहा पूरे देश में आज राजस्थान से होते Haryana में एंट्री करी, जो लाखों लोग रोडों पर रहे, और उसी कड़ी में आज मैं धन्यवाद करता हूं मेवात की जनता का और प्रत्येक Haryana वास, पूरे Haryana से लोग आए, राहुल जी का स्वागत किया। और सुबह कल चार बजे से लोग यहाँ आके सर्दी में रुके हुए थे और Rahul Gandhi जी छह बज के दस मिनट पे स्टेज पे आए। उन्होंने हमारे जो अध्यक्ष राजस्थान के उन्होंने दिया, तो लोगों में इतना जोश था। मैं सल्यूट करता हूं जो राहुल जी का आज हौसला मेरी Haryana की जनता ने बढ़ाया। और मैं कहता हूं कितना एक कोहरा हो चाहे कुछ हो, Haryana में आदरणीय Rahul Gandhi जी की जो यात्रा होगी, मैं कहता हूं देश में अच्छी अच्छी बहुत बड़ी बड़ी रैलियां यात्रा हुई है, पर Haryana भी अपने उन भाइयों से इक्कीस रहेगा, उन्नीस नहीं रहेगा।
आपके विरोधी कहते हैं कि भारत जोड़ो यात्रा की जरूरत नहीं है, Congress को खुद को जोड़ना चाहिए, भारत पहले से अखंड है।
देखिए, Congress की चिंता छोड़ दें, पहले वो आदरणीय हमारे जो हम दो हमारे दो का नारा देते हैं, आदरणीय राहुल, अमित शाह जी, नरेंद्र मोदी जी, अडानी अंबानी जी, मैं इनसे कहूंगा पहले इनको सलाह दूंगा, हमारी तरफ छोड़िए, हमें तो हमारा परिवार, हमें पता है हमारा परिवार साथ है। और जो गद्दार हैं पार्टी के, जिन्होंने पार्टी में फायदे लिए, पार्टी को खूब अच्छे अच्छे ओहदे लिए, और वो ऐसे गद्दार बुरा वक्त में छोड़ के भागते हैं, तो उनको लोग खुद उनका जवाब देते हैं, इलाज करते हैं। दूसरा, इस BJP के जो सबसे सीनियर नेता थे हमारे, मैं उनका सम्मान करता हूं, आदरणीय लाल कृष्ण आडवाणी जी, मुरली मनोहर जोशी जी, कलराज मिश्रा, ऐसे अनेकों नेता जिनकी हालात आज क्या है, BJP के Haryana में हालात क्या है, उनके नेताओं से पूछो, देश में नेताओं की क्या हालात है। अगर ये पहले कहते थे राहुल और सोनिया के नाम से काम होते थे, आज मैं ये देश की जनता पूछना चाहती है कि सिर्फ और सिर्फ अमित शाह और मोदी के अलावा कोई एक आदमी ये बता दो भाई मैं इस BJP में अपना कॉन्फिडेंस से मैं कोई काम कर दूंगा।
आपके राष्ट्रीय अध्यक्ष ने एक बयान दिया, उस पर बड़ा तगड़ा विवाद हो रहा है और संसद में भी हंगामा हुआ कि BJP का तो कोई कुत्ता भी नहीं मरा और Congress के लोगों ने तो देश की आजादी में शहादत दी है।
देखिए, पहली बात तो मैंने ऐसा कुछ सुना नहीं, पर यह जरूर है Congress नहीं, तमाम देश के जो योद्धा थे, जो वीर थे, जिनको मैं सल्यूट करता हूं, जिनने इस देश को आजाद कराया, जिन्होंने अपनी हंसते हंसते अपने प्राणों की आहुति दी, कुर्बानियां दी, मैं सब उनको सल्यूट करता हूं। जो आज दुख इस बात का होता है कि जिस प्रकार से देश में नफरत की राजनीति करते हैं, इनके तीन ही नारे हैं, मंदिर, मस्जिद, गौ कब्रिस्तान, पाकिस्तान, और इनका कोई काम नहीं। भारत माता की जय, गौ माता की जय, आज तिरंगा यात्रा। मैं पूछना चाहता हूं, आज तक आरएसएस के ऑफिस के ऊपर इन्होंने क्यों नहीं इस देश के तिरंगे को लगाया? ये BJP के और आरएसएस के लोग बताएं। और हमारे खून में, हमारे खून में जर्रे जर्रे में अपने तिरंगे के प्रतीक और अपने देश के प्रतीक हम, हमें प्यार है और हमें इनसे कोई सर्टिफिकेट लेने की जरूरत नहीं है। कि जो लोग जिस प्रकार से भाईचारे को तोड़ने का काम करते हैं, कहीं जात के नाम से, कहीं धर्म के नाम से, तो इस ऐसे ना तो देश आगे बढ़ता है, ना प्रदेश आगे बढ़ता है, ना घर आगे बढ़ता है। तो आज राहुल जी का एक ही नारा है कि देश में नफरत मिटाओ और प्यार को आगे बढ़ाओ।
आखिरी सवाल लूंगा, नफे सिंह राठी इनेलो के अध्यक्ष हैं, वो कह रहे हैं कि अगर जरूरत पड़ेगी तो 2024 में Congress के साथ आने को तैयार है।
मैं स्वागत करूंगा नफे सिंह राठी जी की, अच्छी बात है। और जो ये ताकत है और इनके खिलाफ देश में जो देश और प्रदेश को तोड़ने का काम किया जा रहा है, लोगों को ईडी और सीबीआई के नाम से डराने का काम किया जा रहा है, तो इन ताकतों के खिलाफ सबने एक होना चाहिए और एक होकर इनको Haryana से और देश से धकेलने में उन्होंने अच्छी बात है, मैं उनका स्वागत करूंगा। अगर उन्होंने ऐसा बयान दिया तो मैं उनका स्वागत।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थे Kuldeep Vats, जिनका साफ तौर पर कहना है कि अगर कोरोना के बढ़ते मामले अगर देश के लिए चिंताजनक होते हैं तो Rahul Gandhi स्वयं इस यात्रा को स्थगित करेंगे।
धन्यवाद।
इसके साथ उन्होंने तमाम राजनीतिक मुद्दों पर भी अपनी प्रतिक्रिया रखी। कैमरा पर्सन मोनू के साथ सुधीर पांडे, पंजाब केसरी टीवी, फिरोजपुर झिरका, नूंह।